नमस्कार कमाउटी पार्णिंग पॉडकास्ट में आपका स्वागत है आज बंगलबार 29 जून कल के सेशन की बात करें तो कल काफी रींडमाउंट ट्रेड हमने होते हुए देखा है बात करें तो जैसे हमने कहा था कि 14,640 के ओपर जब तक नहीं निकलता है या 14,400 के नीचे नहीं तूटता है जब तक मार्केट डायरी में रहेगा कल हमने देखा इंटरांट में डार इंडेक्स में तेजी कंटीन्यू बनी वी है जिसकी वज़े से सुने और चंदी में इनका वो कही ना कहीं वापस हमने देखा एंडिया में चहां पर लॉकडाउन फिर से लॉटता हुआ है दिखाई दे रहा है यह गोल को सपोर्ट भी कर रहा है मेजर अगर देखा जाए तो यह हपते के जो नॉन फार्म पेरोल डेटा है यह काफी इंपोर्टन रहेगा जो आगे की रणनिती रखेगा लेकिन टेक्निकली अगर हम देखें तो अट्रा सो का लेवल जब तक ब्रीच नहीं करता है गोल तब तक पॉसिबिलिटी है कि हम सत्रा सो चपन से लेके सत्रा सो बीस तक की भी लेवल गोल में देख पाएंगे और यही दबाव M6 बुल्डेक् के चलिए गोल्ड की बात करें तो पिछले एक हपते में हमने कभी भी प्राइजस को फॉर्टी संग तीन सो के ऊपर नहीं निकलता है हाई पॉसिबिलिटी है कि हम फॉर्टी सिक्स पांसो पचास से लेके फॉर्टी सी दो सो तक का भी लेवल यह हपते में देख पाएंगे सिमिलरी चांदी भी जब तक सतर जार पांसो के ऊपर नहीं निकलती है ट्रैन वीक रहेगा जो चांसट पांसो तक के भी लेवल दिखा सकते हैं तो यह अपते में सोने और चांदी पे तुरा समझ के रही है वालेड़ी काफी ज़्यादा बढ़ जागी कि कोई चार्टी कर सब्सक्राइब करेंगे जिसके वैसे कर दो सब्सक्राइब करेंगे तो आप साइड में हमें लगता है कि जो डिमांड इंप्रूमेंट है वो तो नाइंटी तक के भी लेवल दिखा सकते हैं तो और और नेचल के इसमें बाइवान डॉप का स्टेजी रखके चलिए बढ़ सब्सक्राइब करेंगे जो प्रॉफिट ग्रोथ है इंडुसरी फर्म्स के उसका डीटा खराब आतावा दिखाई दे रहा है और अल्री हमने देखा पिसले चाइना गॉर्मेंट ने हायर भाव की वज़े से चिंता जताया उसके बाद कुछ सलिंग भी है जिसके चलते यहां पर थोड़ा बहुत सपोर्ट दिखाई दे रहा है क्योंकि जो इन्वेंटरी जै उसमें डॉप आया है जो प्राइज को अभी सपोर्ट कर रहा है बडिनौल मार्केट में सेंटिमेंट थोड़ा सा वीग दिखाई दे रहा है नोड़ यह से इंफ्रास्रक्ट्ट्ट अगर 1764 का लेवल तो तो 1756 से 1730 तक की भी लेवल दिखा सकता है अबने से 1790 के उपर नहीं निकलता गोल्ड भी क्वाली करके चलिए 26-40 के उपर जब तक चानी नहीं निकलती है ट्रेंड वीक रहेगा जो 25-40 तक का लेवल दिखा देगा डब्लू ट्याइब ब्रेंड गर्णों में ही गिरावट करूप रहेगा नैच्छर गैस में थोड़ी भी गिरावट आये तो लेके चलिए ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा विक संदेक्स की बड़तरी की चलते है पॉजिटिव दिखा रहा है साथ में इसी भी प्रेसिडेंट की भी स्पीच रहेगी तो ओवर और लाग डॉलर इंडेक्स को थोड़ा सपोर्ट मिलतावा दिखाए देगा आज के लिए एंचे बेच के चलिए 14,400 के टार्गेट के लिए गोल्ड को विक्वाली करके जो की 236 का लेवल है पॉसिबिलेटी हम 230 तक के भी लेवल हम देख सकते हैं जिंग के प्राइजस में अधी जनकरी के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सस्काइब कीजिए इस चैनल में हम आप तक एक्यूटी कमार्टिक करनसे के अपडेट लाते रहेंगे वीडियो प